तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के एक्सप्लेनेशन में जो कि होने वाला है Bhram वेब सीरीज पर। दोस्तों ये सीरीज जी फाइव पर रिलीज की गई थी 2019 में। इस वेब सीरीज में कुल आठ एपिसोड्स है एंड इसका जॉनर है हॉरर थ्रिलर। सीरीज की मेन लीड स्टारकास्ट है कल्कि, जिसका इन सीरीज नेम है Alisha Khanna. And guys believe me, ये एक बेहतरीन सीरीज है। सीरीज की आईएमडीबी रेटिंग है 6.5 आउट ऑफ 10। आज हम Bhram टीवी सीरीज season 1 के चार एपिसोड्स को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे एंड अभी तक इसका एक ही सीजन रिलीज हुआ है, तो इस सीजन पर मैं दो वीडियोस बनाऊंगा। पहले चार एपिसोड्स एक वीडियो में एंड आखिरी चार एपिसोड सेकंड वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा दे ताकि आप ऐसे ही वेब सीरीज के एक्सप्लेनेशन सबसे पहले देख सके। तो अब बिना देर किए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। Let's roll the intro. Episode one के शुरुआत में हम एक लड़की को रात को जंगल से भागते हुए देखते हैं। इस लड़की का नाम आयशा था। आयशा के पीछे एक हुडेड मास्क पहना हुआ एक आदमी पड़ा हुआ था जो काफी क्रीपी लग रहा था और चिल्लाने के आवाज के साथ स्क्रीन ब्लैंक होती है एंड कहानी हमें 20 साल बाद की दिखाई जाती है, जहां हम शिमला में दो बहनों को देखते हैं, छोटी बहन आलिशा एंड बड़ी बहन अंकिता। आलिशा असल में एक हादसे के बाद अपनी बहन के घर रहने जा रही थी और वो हादसा क्या था ये हमें आगे पता चलेगा। आलिशा एक बड़ी famous love story books and novel की राइटर थी। अंकिता का ड्राइवर अवतार गाड़ी चला रहा था, तभी आलिशा देखती है कि एक ट्रक ने आके उन्हें ठोक दिया और वो चिल्लाती है, पर ये एक वहम था। अवतार गाड़ी रोक देता है और तभी गाड़ी के पास एक चाचा आता है जिसका नाम था अब्दुल, जो आलिशा को देखकर बोलता है कि मुझे पता था कि तुम जरूर आओगी। अब गाइज एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि 20 साल पहले वाली जो लड़की जंगल में भाग रही थी उसका नाम आयशा था और अभी ये जो लड़की है इसका नाम आलिशा है, तो आप कंफ्यूज मत होना। थोड़ी देर बाद दोनों बहनें घर पहुंचती है एंड घर को देखकर आलिशा बोलती है कि उसने इस घर को पहले भी देखा है। फिर आलिशा थोड़ी घूमने लगती है, तभी एक पेड़ पर हार्ट शेप में ए स्लैश लिखा हुआ था एंड अगला लेटर क्या है ये हमें आगे पता चलेगा। आलिशा जैसे ही उसे हाथ लगाती है पेड़ की एक टहनी गिर पड़ती है और वो आलिशा पर गिरने ही वाली थी कि तभी पीटर आके उसे बचा लेता है। पीटर अंकिता का पति था। घर में आते ही आलिशा अपने डिप्रेशन की दवा ना लेके उसे फेंक देती है। दूसरी तरफ हम दो लड़कियों को देखते हैं जिनका नाम था कृतिका एंड सारा। ये दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थी और इनमें से कृतिका जो थी वो अंकिता एंड पीटर की बेटी थी और ये दोनों ट्रिप पे जा रही थी, बट सारा ट्रिप पे ना जाके अपने बॉयफ्रेंड के साथ जाने का डिसाइड करती है और वो बीमारी का बहाना करके बस से उतर जाती है। कृतिका उसे बहुत मना करती है पर वो नहीं सुनती। फिर सारा जंगल में जाती है एंड उसे उसका बॉयफ्रेंड अमैनुअल मिलने आता है जो प्रोटेक्शन लेके आया था एंड ये दोनों जंगल के बीचों बीच एक केबिन में इंटीमेट होने जाते हैं, पर उन्हें बाहर से कुछ आवाजें आती है तो लड़का बाहर जाके देखता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं था। पर तभी केबिन से सारा की चिल्लाने की आवाज आती है एंड वो गायब थी। लड़का उसे ढूंढने जाता है और तभी उसके सामने कोई तेज भागकर आता है और हमें एक चीख सुनाई देती है। अब गाइज ऐसा लग रहा था 20 साल पहले जो हुआ था वैसा ही कुछ अब भी हो रहा है। रात को हम कृतिका को देखते हैं जो अपने एक फ्रेंड को कॉल करती है एंड बोलती है कि सारा अभी तक नहीं आई, क्या उसका दोस्त एमेन्युअल जो सारा के साथ गया था वो आ गया या नहीं? तो वो लड़का बोलता है कि नहीं, कल तक शायद दोनों भी आ जाएंगे। तभी उस लड़के के कमरे में उसके कॉलेज के हेड फादर अल्फ्रेड जोसेफ आ जाते हैं जो पूछते हैं कि एमेन्युअल कहाँ है। तो ये बंदा बहाना मार देता है कि वो बीमार है और दवाई लेके सोया हुआ है। तो फादर वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ यहाँ घर में हमें पता चलता है कि आलिशा शादीशुदा थी और उसका एक पति था जिसका नाम था यश, पर वो अभी जिंदा नहीं था और यश कैसे मरा ये हमें आगे पता चलेगा। फिर पीटर आलिशा को बोलता है कि कल उसका बिजनेस पार्टनर प्रदीप आ रहा है। देर रात पागल अब्दुल चाचा फादर को आके बोलता है कि वो यहाँ पर आ चुकी है और कोई भी नहीं बचेगा, यानी यहाँ आयशा जो 20 साल पहले मरी थी उसकी बात हो रही थी। तो फादर ये सुनकर अपने आप को कोड़े मारने लगता है। यानी गाइस ऐसा कुछ राज था जो 20 साल पहले से लेकर आज तक अनसुलझा है। दूसरी ओर आलिशा जैसे ही टाइपराइटर पर एक कहानी लिखने की कोशिश करती है, अचानक से अपने आप ही टाइपराइटर पर ए वाई लिखा जाता है और आलिशा को क्लिक होता है वो पेड़ एंड हार्ट शेप जिसमें ए स्लैश लिखा गया था, यानी दूसरा लेटर वाई था। और फिर हम आलिशा के पीछे आयशा की आत्मा को खड़ा देखते हैं एंड एपिसोड वन यहाँ पर एंड होता है। एपिसोड टू की शुरुआत में हम इंस्पेक्टर रावत को देखते हैं जो एक औरत के साथ इंटीमेट हो रहा था और वो एक डॉक्टर की बीवी थी। तभी उसे कॉल आता है फादर अल्फ्रेड का कि तुम्हें सेशन के लिए आना है। तो रावत स्कूल जाता है एंड वहां हमें पता चलता है कि इंस्पेक्टर रावत एंड गवर्नमेंट ने एक ऐप बनाई है जिसमें अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आसानी से पुलिस को बुलाया जा सकता है। फिर कहानी पास्ट में 20 साल पहले पर फोकस होती है जहां पर आयशा मुंबई से हाल ही में शिमला शिफ्ट हुई थी। तो वहां के तीन लड़के बीसी, पीपी एंड अल्फी आयशा को स्टॉक कर रहे होते हैं, पर आयशा को एक लड़का पसंद आ गया था जिसका नाम था याकूब। अब आपको ए एंड वाई ये किसके इनिशियल्स है ये क्लियर हो गया होगा जो उस पेड़ पर बने थे आयशा एंड याकूब के। फिर से प्रेजेंट में रावत सेफ्टी ऐप का लेक्चर दे रहा था एंड उस लेक्चर की गेस्ट थी आलिशा और वो एक फेमस राइटर थी, तो उसके जरिए ऐप का लॉन्च होने वाला था। रावत आलिशा के फोन में उसका नंबर सेव करता है एंड ऐप में दो लोगों के नाम डाल देता है एंड जैसे ही ब्लैंक बंद पड़े हुए फोन पर तीन बार टैप किया जाता है, इंस्पेक्टर रावत एंड अंकिता के फोन पर वार्निंग बेल बजने लगती है। दूसरी तरफ कृतिका जो ट्रिप पे थी वो अब भी सारा को लेके काफी परेशान थी और उसका फोन भी नहीं लग रहा था। अगेन कहानी 20 साल पहले पर फोकस होती है जहां बीसी, पीपी, अल्फी एंड पगलू चारों भी जंगल के बीचों बीच केबिन में नशे कर रहे होते हैं एंड शराब पी रहे होते हैं और तब बीसी एंड अल्फी दोनों को आयशा पसंद आ गई थी, प्रेजेंट में आलिशा को फादर उस स्कूल में क्रिएटिव राइटिंग टीचर की जॉब ऑफर करता है एंड आलिशा उसे एक्सेप्ट कर लेती है। उसी रात को प्रदीप यानी कि पीटर का बिजनेस पार्टनर घर आता है और वो आलिशा को देखकर उसके प्यार में पड़ जाता है। फिर खाना खा के प्रदीप घर जाने के लिए निकलता है और पीटर प्रदीप को बोलता है कि तुम उस चुड़ैल बावड़ी वाले रास्ते से मत जाओ, पर प्रदीप बात नहीं मानता। फिर से कहानी पास्ट में जाती है एंड बीसी, पीपी, अल्फी एंड पगलू चारों बातें कर रहे होते हैं कि चुड़ैल बावड़ी जंगल में उकाला रहता है जो जंगल का देवता है और वो जो लोग बुरी चीजें करते हैं उन्हें जान से मार देता है। उकाला के बात पर कोई भी भरोसा नहीं करता सिवाय पगलू के, क्योंकि उकाला उनका भगवान था। और आपको याद होगा कि एक हुडेड मास्क मैन जिसने शुरुआत के सीन में आयशा को मार दिया था, वो हुडेड मैन असल में उकाला ही था जो जंगल का देवता था। पर उसने आयशा को क्यों मारा और आयशा ने क्या गलत किया था ये हमें आगे क्लियर होगा। एंड गाइज अभी रिसेंटली भी सैरा एंड उसके बॉयफ्रेंड पर उकाला ने ही हमला किया था जो केबिन में इंटीमेट होने गए थे। कहानी अगेन प्रेजेंट में आती है और आलिशा को किचन के डोर से आयशा की घोस्ट नजर आती है जो एकदम से हमला करती है एंड आलिशा चिल्ला देती है और जैसे ही पीटर एंड अंकिता वहां आते हैं तो बाहर कोई भी नहीं था। दूसरी तरफ हम प्रदीप को देखते हैं जो चुड़ैल बावड़ी रोड से जा रहा था एंड अचानक से उसका एक्सीडेंट हो जाता है एंड इसी के साथ एपिसोड टू एंड होता है। एपिसोड थ्री की शुरुआत में हम प्रदीप को हॉस्पिटल में देखते हैं। दूसरी तरफ आलिशा फादर के स्कूल में टीच करने आती है एंड आज उसका पहला दिन था। पहले लेक्चर के वक्त आलिशा रोल नंबर टेन का नाम याकूब पढ़ती है, जबकि रोल नंबर टेन वाले लड़के का नाम था जस्टिन। फिर वॉशरूम में भी आलिशा को आयशा की स्पिरिट नजर आती है एंड it seems like एक तो आयशा ने इसे पजेस कर लिया था या फिर उसकी स्पिरिट इसे कुछ बताना चाहती थी। फिर कहानी पास्ट में जाती है जहां बीसी आयशा को प्रपोज करता है पर वो मना कर देती है एंड बीसी को वो बुरा भला बोलती है। और दूसरी ही तरफ वो याकूब को बहुत सपोर्ट करती थी एंड हमेशा से ही वो याकूब को पसंद करती थी। याकूब एक खेल के बाद आयशा को शाम को जंगल में आने बोलता है किसी सरप्राइज के लिए। फिर से प्रेजेंट में पीटर को प्रदीप के एक्सीडेंट के बारे में पता चल जाता है एंड वो ड्राइवर अवतार को लेके हॉस्पिटल जाता है और प्रदीप को बोलता है कि मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि उस चुड़ैल बावड़ी वाले रास्ते से मत जाना। तभी वहाँ पर इंस्पेक्टर रावत भी आता है एंड प्रदीप रावत को बोलता है कि जंगल में उसके कार के सामने एक जख्मी लड़का आ गया था और उसको बचाने के चक्कर में उसने कार ठोकी। एंड गाइज ये जख्मी लड़का कोई और नहीं अमैनुअल था जो शुरुआत में सारा के साथ केबिन में गया था। जहां पर एक्सीडेंट हुआ था वहां के लोकल लोग इंस्पेक्टर को कहते हैं कि ये काम उकाला देवता का है, जिस पर रावत यकीन नहीं करता। रात को रावत एंड उसका साथी जंगल में जाते हैं उस जख्मी लड़के को ढूंढने यानी कि अमैनुअल को ढूंढने, और कुछ ही देर खोज करने के बाद उन्हें अमैनुअल जख्मी हालत में बेहोश पड़ा हुआ मिलता है जिसे तुरंत हॉस्पिटलाइज किया जाता है। अगले दिन कृतिका अंकिता को झूठ बोलती है कि वो दोस्त के घर स्टडी करने जा रही है, बट असल में कृतिका एंड उसके दोस्त मिलकर सारा एंड अमैनुअल को जंगल में ढूंढने जाते हैं, पर अमैनुअल तो हॉस्पिटल में था एंड फादर अल्फ्रेड हॉस्पिटल में आता है उसे देखने, तो रावत उसे काफी सुनाता है कि कई दिनों से एक स्टूडेंट हॉस्टल से गायब है एंड तुम्हारा ध्यान नहीं है। इसी के साथ एपिसोड थ्री एंड होता है। एपिसोड फोर के शुरुआत में कहानी फिर से पास्ट में जाती है, जहां इस बार बीसी, पीपी, अल्फी एंड पगलू के साथ याकूब भी केबिन में बैठा था। बीसी आयशा के बारे में बातें कर रहा था एंड याकूब गुस्से में उसे मारने की कोशिश करता है, पर बाकी लोग उसे रोक लेते हैं। एंड प्रेजेंट में हमें ये पता चलने वाला था कि वो पास्ट के बीसी, पीपी एंड अल्फी असल में प्रेजेंट में कहाँ है। प्रदीप जब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज ले रहा था तो वो फादर अल्फ्रेड को हॉस्पिटल में देखता है और तभी प्रदीप फादर को देखकर अल्फी नाम से पुकारता है। यानी गाइस फादर अल्फ्रेड असल में वो पास्ट वाला नशेड़ी अल्फी था एंड प्रदीप कोई और नहीं बीसी था एंड पीपी is Peter जो अब अंकिता का पति था। ये तीनों भी अब बड़े हो गए थे एंड सेटल हो चुके थे। फादर अल्फ्रेड उर्फ अल्फी प्रदीप पर ध्यान न देकर वहां से चला जाता है। उसी दोपहर को सारा की मॉम इंस्पेक्टर रावत से मिलने आती है, जो सारा की मिसिंग रिपोर्ट दर्ज करवाती है एंड कहती है कि जब सारा गायब हुई वो दिल्ली में थी। अब रावत को असल में क्या हुआ ये जानना था। यहाँ हम प्रदीप एंड पीटर जिन्होंने एक बड़ा सा होटल खोला था उन्हें देखते हैं और ये दोनों होटल के पेपर्स पर साइन करते हैं। तब प्रदीप बोलता है कि उसे अब शादी करके सेटल होना है और वो पीटर को बोलता है कि उसे आलिशा से शादी करनी है। पर पीटर कहता है कि आलिशा का हाल ही में एक्सीडेंट हुआ था, जिस एक्सीडेंट में उसका पति यश मारा गया एंड उसके पेट में जो बेबी था वो भी मारा गया, तो फिलहाल वो किसी से भी रिश्ता नहीं बनाएगी। एंड प्रदीप भी बात मान लेता है और वेट करने का सोचता है। दूसरी तरफ इंस्पेक्टर रावत सारा की दोस्त कृतिका से मिलने जाता है उसके स्कूल में एंड कृतिका रावत को सब कुछ बता देती है कि सारा एंड अमैनुअल दोनों भी जंगल के केबिन में इंटीमेट होने गए थे। तो इंस्पेक्टर रावत अब जंगल में जाता है सारा को भी ढूंढने के लिए। जंगल में कोई था जो पुलिस को देखकर भाग जाता है, पर रावत को सारा की डेड बॉडी बरामद होती है जिसके शरीर पर जख्म बने हुए थे और उसके पेट में दो सींग किसी ने घुसाए हुए थे। उसी रात को आलिशा को आयशा की आत्मा झूले पर बैठी हुई दिखती है और वो उस आत्मा को फॉलो करके जंगल में जाती है, जहां उकाला आलिशा पर हमला करता है। पर आलिशा तुरंत उस ऐप की मदद से इंस्पेक्टर रावत एंड अंकिता को बुला लेती है एंड जैसे ही वो लोग वहां जाते हैं उकाला वहां से भाग जाता है। एंड पीटर को उकाला वाली बात फेक लगती है, बट रावत को कुछ क्लिक होता है, मतलब सारा के शरीर पर सींग के निशान होना। प्रदीप के एक्सीडेंट के वक्त गांव वालों ने उकाला का नाम लिया था एंड अब अलीशा भी उकाला का नाम ले रही है, यानी इस उकाला वाली बात में कुछ तो सच्चाई है ऐसा रावत को लगता है। अलीशा को घर में लाया जाता है और उसे अब भी आत्मा दिख रही थी जो झूले पर बैठी हुई थी। फिर से कहानी 20 साल पहले फोकस होती है, जहां बीसी एंड पीपी यानी कि अभी के प्रदीप एंड पीटर नशे में केबिन की तरफ जा रहे थे कि तभी उनके केबिन में याकूब एंड आलिशा इंटीमेट होते हुए उन्हें दिखते हैं। तो बीसी गुस्से में एक मॉल्टो बना के केबिन में फेंकने का सोचता है और यहीं पर एपिसोड फोर एंड होता है। अब guys let's clear all four episodes timeline. पहले चार एपिसोड्स में हमें दो टाइमलाइन दिखाई गई है, एक टाइमलाइन 20 साल पहले की है एंड दूसरी अब प्रेजेंट पीरियड की। तो मैं पहले 20 साल पहले के इंसिडेंट्स क्लियर कर देता हूँ इन प्रॉपर टाइमलाइन। तो 20 साल पहले आयशा नाम की एक लड़की मुंबई से शिमला शिफ्ट हुई। पहले ही दिन स्कूल में बीसीपीपी एंड अल्फी इन तीनों बंदों को आयशा पसंद आ गई थी, बट आयशा को याकूब नाम का लड़का पसंद आ जाता है। कुछ ही दिनों में तीनों भी एक एक करके आयशा को प्रपोज करते हैं, पर वो तीनों को मना कर देती है और वो बीसी को बुरा भी बोलती है। बीसी पीपी एंड अल्फी पगलू के साथ मिलकर रोज एक केबिन में नशे करते थे। ऐसे ही एक दिन बीसी पीपी एंड अल्फी जंगल के गॉड उकाला का मजाक उड़ा रहे थे, बट पगलू उकाला को मानता था। ऐसे ही एक बार याकूब भी केबिन में आता है, पर बीसी एंड याकूब में लड़ाई हो जाती है और बीसी अब आयशा एंड याकूब दोनों से बदला लेना चाहता था और ये एक मौका उसे कॉलेज फंक्शन की रात मिलता है। जब याकूब एंड आयशा केबिन में थे एंड इंटीमेट हो रहे थे तो बीसी उनपे जला हुआ मोल्टो फेंकने की सोचता है, पर वो फेंक पाता है या नहीं ये अभी क्लियर नहीं है। एंड एक और इंसिडेंट में एट लास्ट उकाला यानी कि जंगल का देवता हमें दिखाया जाता है जो आयशा को जान से मार देता है। तो ये तो थी दोस्तों पास्ट की टाइमलाइन। प्रेजेंट की टाइमलाइन में हम आलिशा नाम की लड़की को देखते हैं जो एक फेमस राइटर थी और इसका हाल ही में एक ट्रक एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उसका पति एंड उसका बच्चा मारा गया था। आलिशा कोमा के बाद अपनी बहन एंड जीजाजी यानी कि अंकिता एंड पीटर के घर में रहने आई थी। हम देखते हैं कि वो अपनी डिप्रेशन की गोलियां नहीं लेती और उसी के बाद उसे आयशा की स्पिरिट नजर आने लगती है, एज इफ वो आलिशा को कुछ बताना चाह रही हो। फिर एक बार जब वो आयशा के स्पिरिट के पीछे जाती है तो उकाला उस पर हमला कर देता है। एट द सेम टाइम दूसरी तरफ हम कृतिका यानी कि अंकिता एंड पीटर की बेटी को देखते हैं जिसकी एक दोस्त थी सारा। सारा ट्रिप कैंसिल करके अपने बॉयफ्रेंड अमैनुअल के साथ जंगल की केबिन में जाती है, पर उकाला सारा को मार देता है एंड अमैनुअल को वो गंभीर जख्मी कर देता है। और इन सारे केसेस के बाद ही इंस्पेक्टर रावत ये उकाला, सारा एंड अमैनुअल के केस पर काम करने लगता है। और तो और ये भी एक बात यहाँ पर क्लियर हुई कि पास्ट के बीसीपीपी एंड अल्फी असल में प्रेजेंट के बड़े होके सेटल हुए Pradeep, Peter and father Alfred है। पर आपको याद होगा कि इनके दो और दोस्त भी थे, पगलू एंड याकूब, और ये दोनों अब कहाँ पर है ये अभी तक से हमें पता नहीं चला है। तो ये सारे राज आने वाले चार एपिसोड्स में खुलेंगे, तो उस एक्सप्लेनेशन की भी आप लोग वेट करना, उसका भी एक्सप्लेनेशन बहुत ही जल्द आएगा। मैं तो ये सारे पार्ट्स एक ही वीडियो में कवर करना चाहता था, बट एग्जाम्स के प्रेशर के कारण इतना वक्त नहीं मिल रहा। सो डोंट वरी गाइज, बचे हुए पार्ट्स भी मैं अगली ही वीडियो में कवर कर दूंगा। एंड हमारी most awaited explanation American horror story season five की भी एक्सप्लेनेशन आठ ही दिन में आने वाली है। सो अब सरप्राइजेस ही आने वाले हैं, इसीलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा देना ताकि आप अगली वीडियो की नोटिफिकेशंस मिस ना करें। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को भी लाइक करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।